Hello everyone and welcome to the LYT Mode. आपके साथ हम ए, आज फिर आ गए हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट कहिए तो एक शो लेकर के कि major temples in Indian states part one. जी हाँ, इसके दो पार्ट्स आएंगे। आज हमने पार्ट वन में कुछ को टेम्पल्स कवर किए हैं और पार्ट टू में और कुछ क्वेश्चन कवर करेंगे। तो चलिए एक बार हम सबसे पहले देखते हैं कि क्या मतलब कि क्या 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 इम्पोर्टेंट आपको पढ़ने के लिए जो भी टेम्पल्स के हैं। तो सबसे पहले देखिए, जी हाँ, topic major temples Indian states part one. तो ये ना स्टैटिक जनरल अवेयरनेस में जो बैंकिंग एग्जाम इंश्योरेंस एग्जाम होते हैं तो कभी-कभी एक या दो नंबर का आता है। हम ये, ये बोल सकते हैं कि ये एक या दो नंबर का क्वेश्चन आता है इसमें, और बैंकिंग RAILWAY को लेकर तो उसमें भी क्वेश्चन ये आते ही आते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए जानना। तो चलिए हम देखते हैं और स्टार्ट करते हैं इसमें। तो सबसे पहले कोई स्टार्ट करने से पहले जैसे टेम्पल्स की बात आती है तो गीता का एक श्लोक से हम स्टार्ट करना चाहेंगे। गीता में एक श्लोक है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फले हेतुर्भूर्याते संगो समत कर्मणि। मतलब कि एक गीता का एक बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है। श्री कृष्ण भगवान अर्जुन से कहते हैं कि अर्जुन, मनुष्य को, प्राणी को या जो भी जीव है उनको सिर्फ कर्म करने का अधिकार है कि कर्म करो, आप कर्म कीजिए, बस कर्म पे ही अधिकार है, फल की चिंता आप ना करें, फल पे आपका अधिकार नहीं है। और अगर आप अच्छे से कर्म करते हैं, स्टूडेंट के लिए तो ये भी होता है कि अगर आप अच्छे से कर्म करते हैं तो आपका रिजल्ट, that means कि आपका रिजल्ट तो आना ही आना है, मतलब आपको जॉब मिलना ही मिलना है। तो आप कर्म कीजिए और पढ़ते जाइए, ठीक है। चलते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम टेम्पल की बात करें तो नॉर्थ आज हमने जो कवर किया है, सॉरी आज जो हमने कवर किया है उसमें जैसे कि हम बात करें तो <clears throat> सॉरी यहाँ से नॉर्दर्न, नॉर्दर्न, उसके बाद है eastern, E A S T E R N, eastern, central, central और नॉर्थ ईस्ट। ये इंडियन स्टेट है, जैसे northern Indian state, eastern Indian state, central Indian state और नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट है वही हम क्वेश्चंस आपके पास लेकर के डिस्कस करने के लिए आए हैं कि आपको पता होना चाहिए कि कौन सा टेम्पल किस स्टेट में स्थित है। तो चलिए सबसे पहला देख लीजिए, माता रानी का टेम्पल श्री वैष्णो देवी, ठीक है। तो वैष्णो देवी कॉमन चीज है कि वैष्णो देवी आप सबको पता होगा कि वैष्णो माँ का टेम्पल कहाँ पे है, तो ये जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है। श्री वैष्णो देवी टेम्पल को माता रानी का भी टेम्पल बोला जाता है, इसलिए हमने ब्रैकेट में यहाँ पे रख दिया है। बहुत सारे 70-80% आप स्टूडेंट को ये जरूर ही पता होगा, क्योंकि ये एक तरह से टूरिस्ट प्लेस भी है और तो माता रानी का मंदिर भी है। चलिए चलते नेक्स्ट पे, और अगला है श्री अमरनाथ कैव टेम्पल, अमरनाथ, जो कि मतलब कि साल में हमेशा यात्रा अमरनाथ की नहीं होती है, तो अमरनाथ टेम्पल, तो अमरनाथ टेम्पल भी <clears throat> ये कहाँ पे है? जम्मू और कश्मीर में। तो ये जम्मू कश्मीर में कहाँ पे स्थित है? जी हाँ, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में। अमरनाथ, अमरनाथ से देखिए अगर आपको बोला जाए कि अमरनाथ टेम्पल तो किस भगवान का, किस भगवान का ये टेम्पल है, तो यहाँ पे आएगा Lord Shiva, S H A, Bhole Baba, Bhole Shankar का ये मंदिर है, भोले बाबा, भोले शंकर का ये मंदिर है अमरनाथ टेम्पल, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड, और अगला स्लाइड है, अगला स्लाइड है गोल्डन टेम्पल। गोल्डन टेम्पल को हर मंदिर साहब भी बोला जाता है। तो ये कहाँ पे स्थित है? आप में से बहुत को पता होगा, ये पंजाब में स्थित है। देखिए ये गोल्डन टेम्पल टूरिस्ट पैलेस भी है और एक मंदिर भी है, और एग्जाम में कई बार आ चुका है, ये किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम बहुत बार आ चुका है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है गोल्डन टेम्पल। यहाँ पे देख लीजिए, इसका चित्र देख लीजिए गोल्डन टेम्पल का, ये चित्र है इसका दिया हुआ। ये हमने इसलिए यहाँ पे एक पिक्चर रखा है कि आपको देख करके भी याद रहेगा कि गोल्डन टेम्पल कहाँ पे है, अमृतसर में है, पंजाब में है, ठीक है। उसके बाद next slide, Badrinath temple. Badrinath temple देखिए, बद्रीनाथ टेम्पल, बद-, बहुत लोगों को ये पता नहीं होगा कि बद्रीनाथ टेम्पल किस भगवान का मंदिर है। तो हम चाहते हैं कि बद्रीनाथ टेम्पल लॉर्ड, <clears throat> सॉरी एक minute, Badrinath temple Lord Vishnu, Vishnu, Lord Vishnu का टेम्पल है। कि जैसे ब्रह्मा विष्णु महेश बोला जाता है ना, कि ब्रह्मा जो है वो जन्म देते हैं, विष्णु भगवान पालन पोषण करते हैं और शंकर जी संहारक हैं, वो संहार करते हैं। तो ये लॉर्ड विष्णु का टेम्पल, और ये कहाँ पे स्थित है? चमोली डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड में स्थित है, उत्तराखंड। तो उत्तराखंड से जैसे कि, अ, हमें ये भी याद आया कि उत्तराखंड में चार धाम भी है। एक तो है इंडिया का चार धाम जिसको बड़े चार धाम बोला जाता है, एक छोटा चार धाम जो उत्तराखंड में बोला जाता है। तो आपको कमेंट बॉक्स में हमें वही बताना है कि इंडिया के कौन से चार धाम हैं। चार धाम यात्रा अगर हम बोलेंगे तो कौन-कौन से हैं, आप इस कमेंट बॉक्स में हमें लिखें कि इंडिया का कौन से चार धाम है, और उसके बाद उत्तराखंड के कौन कौन से चार धाम है, छोटे चार धाम, ये बताइए हमें, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड, और अगले स्लाइड पे हमने रखा है केदारनाथ टेम्पल। केदारनाथ, तो केदारनाथ टेम्पल यही मंदिर है, मंदाकिनी जो, अ, लीवर है, मंदाकिनी, एक बार याद रखना होगा आपको, मंदाकिनी, मंदाकिनी लीवर, इसी के किनारे बसा हुआ है ये मंदिर, अ, केदारनाथ। और केदारनाथ जो है वो शिव, शिव जी का मंदिर है, ये शिव जी का मंदिर है और उत्तराखंड में स्थित है। तो ये भी याद रखिए, केदारनाथ उत्तराखंड में है, कहाँ पे? रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में। चलते हैं अगले, और अगला है यमुनोत्री। यमुनोत्री से जैसे कि यमुनोत्री उत्तरकाशी उत्तराखंड और गढ़वाल डिवीजन। गढ़वाल डिवीजन हमने इसलिए रखा है कि उत्तराखंड में दो डिवीजन है। जो उत्तराखंड के बच्चे ये शो देख रहे हैं उनको पता होगा कि उत्तराखंड में दो डिवीजन है, एक गढ़वाल है और एक कुमाऊं है। तो ये गढ़वाल डिवीजन यमुनोत्री आता है। यमुनोत्री से हमें जहां से उद्गम हुआ हो, उद्गम किसका उद्गम? यमुना जी का, यमुना जी, यमुना जी, यमुना जी का उद्गम कि यमुना जी उत्तराखंड से होते हुए उत्तर प्रदेश होते हुए दिल्ली तक हैं, तो यमुना जी का उद्गम हुआ था यहाँ पे, इसलिए यह यमुनोत्री बोला जाता है। और ये उत्तराखंड में, उत्तराखंड में स्थित है, उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। और अगला है गंगोत्री। गंगोत्री ये भी गंगा, मतलब कि गंगा नदी नाम ही से जैसे लग रहा है, गंगा नदी का उदय भी यहीं से हुआ था, गंगोत्री से, इसलिए गंगोत्री ने बोला जाता है। और इन्हें भागीरथी गंगा भी बोला जाता है, याद रखिए, भागीरथ, भागीरथ गंगा। भागीरथ मतलब कि एक ऋषि थे जिन्होंने गंगा को धरती पे लाया था, तो इसलिए इन्हें भागीरथी गंगा भी बोला जाता है। और गंगा याद रखिए उत्तराखंड से होते हुए उत्तर प्रदेश में भी है, और फिर उत्तर प्रदेश के बाद बिहार, बिहार के बाद बंगाल। याद रखिए क्योंकि बहुत सारे शहर हैं, जैसे कि, जैसे कि हरिद्वार है, गंगा के किनारे बसा हुआ है। उसके बाद उत्तर प्रदेश में जैसे कि वाराणसी है, गंगा के किनारे है। बिहार में भागलपुर है, पटना है, गंगा के किनारे बसा हुआ है। तो इससे क्या होता है, गंगा के किनारे बसे हुए कभी-कभी एग्जाम में ये भी आ जाता है कि, कि कौन सा शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है। तो याद रखिए उत्तराखंड से गंगा नदी स्टार्ट होती है और ये यूपी, बिहार और वेस्ट बंगाल, तो मतलब कि चार स्टेट फैला हुआ है। ठीक है, और गंगोत्री उसी को बोला जहां से गंगा का उदय हुआ, गंगा का उद-, उद्गम हुआ। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट। अब ये देखिए एग्जाम में बहुत को पता होगा कि ये जो हम इस स्लाइड पे दिखा रहे हैं रत्नाकर जैन टेम्पल, नाम से ही जैसे पता चलता है आप लोगों को कि रत्नाकर, रत्नाकर जैन टेम्पल ये जैन लोगों की, जैन लोगों का मंदिर है। और ये कहाँ पे है? सॉरी रनकपुर, सॉरी रत्नाकर नहीं, रनकपुर, रनकपुर, रनकपुर नाम का विलेज है, एक गांव है। ये कहाँ पे है? ये पाली डिस्ट्रिक्ट, पाली डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में है। ये राजस्थान में स्थित है, पाली नाम के डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में स्थित है। क्या है? रणकपुर जैन टेम्पल, ठीक है। उसके बाद अगला श्री काशी विश्वनाथ टेम्पल, ये बहुत ही फेमस मंदिर है कि मतलब कि 90% बच्चों को पता होगा काशी विश्वनाथ मंदिर के बारे में। काशी विश्वनाथ जो है वो वाराणसी में स्थित है। और याद रखिए काशी जो है, काशी जो है वो भी शिवजी का, भोले शंकर का, भोले शंकर के त्रिशूल पे बसा हुआ एक शहर है। तो काशी विश्वनाथ भी भोले शंकर का ही मंदिर है, शिव जी का ही मंदिर है, ठीक है। नेक्स्ट में चलते हैं बैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग टेम्पल। ये बैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग जैसे जो भी ज्योतिर्लिंग अगर हम आएंगे तो ज्योतिर्लिंग भी भोले शंकर का ही होता है, भोले, भोला, भोला बाबा, भोले शंकर का, मान के चले भोले शंकर का ही। और ये ज्योतिर्लिंग कहाँ पे स्थित है? ये देवघर, देवघर झारखंड, देवघर एक डिस्ट्रिक्ट है झारखंड में, वहीं पे स्थित है। बहुत सारे जो ईस्टर्न इंडिया के लोग हैं, जैसे बिहार से मान लीजिए, उसके बाद झारखंड से मान लीजिए, बहुत सारे लोग हैं और ये कांवर लेकर के, यूं तो कहें कि सावन में तो बहुत फेमस है, बट बारह महीने यहाँ पे कांवर लेकर के जाते हैं, गंगा जल, गंगा जी से जल भरते हैं और यहाँ पे आकर के चढ़ाते हैं। गंगा जी डैट मीन्स कि बहुत लोग सुल्तानगंज, एक सुल्तान, सुल्तानगंज, एक सुल्तानगंज एक जगह है, ये बिहार में पड़ता है, भागलपुर डिस्ट्रिक्ट, याद रखिएगा, भागलपुर, भागलपुर बिहार में पड़ता है सुल्तानगंज। और यहाँ से गंगा जल भर के लोग जाते हैं और बैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग में चढ़ाते हैं। अब बैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग से हमें याद आया कि आपको यूट्यूब कमेंट बॉक्स में करना है कि इंडिया में कितने ज्योतिर्लिंग हैं, इंडिया में कितने ज्योतिर्लिंग हैं, उन, उनके नाम, उनके नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और मतलब ज्योतिर्लिंग कितने हैं वो भी बताने हैं आपको, ठीक है। चलते हैं अगले और अगला देखते हैं दक्षिणेश्वरी काली मंदिर। दक्षिणेश्वरी काली मंदिर ये देख के ही लगता है कि ये माता का मंदिर है। तू ही दुर्गा तू ही काली, मतलब कि अगर हम बात करते हैं, ये सबसे शॉर्टकट इसका तरीका है कि दुर्गा पूजा, याद रखिएगा दुर्गा पूजा ये वेस्ट बंगाल में बहुत ही फेमस है, पश्चिम बंगाल में बहुत ही फेमस है। तो क्यों है? क्योंकि दुर्गा, दुर्गा माता, दुर्गा माता का मतलब कि पूजा होती है वेस्ट बंगाल में, और दुर्गा काली, दुर्गा के ही रूप काली और काली का ही का ही रूप दुर्गा। तो एक शॉर्टकट तरीका है कि दुर्गा पूजा अगर आपको बहुत सारे बच्चों को पता होगा कि पश्चिम बंगाल में बहुत फेमस है, उसके बाद बिहार में, तो आप याद रखिएगा कि दुर्गा पूजा पश्चिम बंगाल में है तो काली टेम्पल कहाँ पे होगा? दक्षिणेश्वर काली टेम्पल पश्चिम बंगाल में, ठीक है, कोलकाता में ही ये स्थित है, ठीक है, हुगली नदी के किनारे, याद भी रखिए ये हुगली, हुगली नदी है, वहीं उसी के किनारे बसा हुआ है ये मंदिर। बहुत ही सुंदर जगह है, मतलब कि बहुत ही सुंदर, जिसको हम बोल सकते हैं रमणीय मनोहर बोल सकते हैं, बहुत ही सुंदर जगह है। और आप में से कितनों को पता होगा कि ये मंदिर जो है, ये मंदिर ये फेमस था रामकृष्ण, रामकृष्ण परमहंस, परमहंस, रामकृष्ण परमहंस बहुत बड़े भक्त थे काली माता के, कलयुग की ही बात है, काली माता के बहुत ही बड़े भक्त थे। उन्होंने ही ये मंदिर का स्थापना किया था, दक्षिणेश्वरी काली मंदिर का। माता कहा जाता है बहुत विद्वानों के द्वारा, बुद्धिजीवों के द्वारा कि माता रानी उनको रात में दर्शन भी देती थी। और रामकृष्ण परमहंस ने भी ये स्थापना किया था। बहुत ही आ, मतलब कि बुद्धिजीवी विद्वानों में से एक थे रामकृष्ण परमहंस, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये देखिए कितना इजी क्वेश्चन, अभी आपने बताया, मैंने बताया था दुर्गा पूजा, ये बहुत ही अच्छा शॉर्टकट तरीका है दुर्गा पूजा। याद रखिए दुर्गा पूजा कहाँ पे फेमस है? वेस्ट बंगाल में। और दुर्गा काली एक ही रूप है, और दुर्गा काली, काली घाट, काली टेम्पल, ये कहाँ पे स्थित है? कोलकाता, ये भी कोलकाता में स्थित है, कोलकाता पश्चिम बंगाल में, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट, और अगला क्वेश्चन है द कामरूप टेम्पल और कामरूप कामाख्या देवी। देखिए ये भी जैसे कि हम बोल सकते हैं कि असम और वेस्ट बंगाल के कल्चर बहुत मिलते जुलते हैं, कि अगर लैंग्वेज की भी बात करें तो बहुत सिम बंगाली और असमीज में बहुत सिमिलैरिटी होती है। तो कामरूप कामाख्या टेम्पल याद रखिए, एग्जाम में ये आता है, कई बार आ चुका है। कामरूप कामाख्या देवी टेम्पल कहाँ पे है? ये गुवाहाटी में है। गुवाहाटी बहुत ही फेमस सिटी है असम की, वहीं पे कामरूप कामाख्या देवी टेम्पल है। ये बोला जाता है माता रानी, माता का जो जितने भी शक्तिपीठ हैं, शक्तिपीठ याद रखिए, शक्तिपीठ, उसमें से, उसमें से एक ये है कामरूप, कामरूप देवी। माता के जितने भी शक्तिपीठ है उसमें से एक है कामरूप कामाख्या देवी, और ये कहाँ पे है? गुवाहाटी असम में, ठीक है। अब महाबोधि टेम्पल बोध गया बिहार, याद रखिए ये, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, महाबोधि टेम्पल बोध गया बिहार में है। तो आप सबको पता है कि महाबोधि या बोधगया क्यों फेमस है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये महाबोधि टेम्पल किस लिए फेमस है, किस भगवान को ये डेडिकेटेड है महाबोधि टेम्पल, ठीक है, हमें बताइए यू कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट में जगन्नाथ टेम्पल पुरी उड़ीसा। देखिए जगन्नाथ टेम्पल जो भगवान जगन्नाथ हैं, भगवान जगन्नाथ, और उसके बाद है सॉरी भगवान जगन्नाथ, देवी सुभद्रा, सुभद्रा और लॉर्ड बलभद्र, बलभद्र, ठीक है। देवी सुभद्रा भगवान जगन्नाथ की बहन है और भगवान बलभद्र भी भगवान जगन्नाथ के भाई हैं, तो इनका ही टेम्पल है। और ये कहाँ पे है? पुरी। पुरी एक बहुत ही आ, मतलब यूं कहें कि दार्शनिक स्थान है, वो उड़ीसा में है। तो ये आप मान के चलिए कि वहीं पे भगवान जगन्नाथ और आ, भगवान जगन्नाथ का मंदिर है पूरी उड़ीसा में। अब देखिए एक चीज है कि जगन्नाथ टेम्पल के जाने से आपको पता होगा कि रथ यात्रा, आप सबको पता होगा रथ यात्रा जो जो जुलाई या फिर अगस्त महीने में निकलती है, ठीक है। रथ यात्रा जुलाई या अगस्त में निकलती है। ये यही भगवान जगन्नाथ, देवी सुभद्रा और लॉर्ड भद्र बलभद्र के लिए ही निकलती है। और रथ यात्रा तो बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, तो एक चीज याद रखे रखे रथ यात्रा। अब हमें बताना है भगवान जगन्नाथ जो है कमेंट बॉक्स में किस देवता के रूप हैं, जगन्नाथ बोले किस देवता के रूप हैं, ये बताने हैं आपको कमेंट बॉक्स में। चलते हैं Konark sun temple. Konark sun temple, अब सन टेम्पल मतलब सूर्य का मंदिर, तो ये बोलने से ही कोणार्क सन टेम्पल बहुत फेमस है। ये कहा है कोणार्क उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में है। उसके बाद देखते हैं अगला लिंगराज टेम्पल। लिंगराज देखिए ये कहाँ पे है? भुवनेश्वर में। अब जब हम लिंगराज की बात करें, याद रखिए लिंगराज की, सॉरी लिंगराज, लिंगराज, तो लिंग लिंगराज मतलब कि यहाँ पे आपको बताना है कि लिंगराज जो है वो है लॉर्ड शिवा का मंदिर, भगवान शिव जी का मंदिर, लॉर्ड शिवा भोले शंकर का मंदिर है लिंगराज टेम्पल, जो कहाँ पे स्थित है? भुवनेश्वर उड़ीसा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सांची स्तूप, सांची टाउन मध्य प्रदेश। ये आ, सांची स्तूप जो है ये मध्य प्रदेश में है, सांची टाउन में। और आपको एक बात हमें कमेंट बॉक्स में बताना है, ये किस धर्म से रिलेटेड है, सांची स्तूप किस धर्म से रिलेटेड है। जैसे इंडिया में है ना कि हिंदू, मुस्लिम, बौद्धिज्म, जैन, सिख, तो आपको बताना है कि किस धर्म से रिलेटेड है यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में। आप कमेंट जरूर कीजिए। नेक्स्ट देखते हैं खजुराहो टेम्पल। खजुराहो बहुत ही फेमस है, खजुराहो मंदिर, तो ये मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में स्थित है खजुराहो, ठीक है। तो चलते नेक्स्ट स्लाइड। अगला है श्री ओमकालेश्वर टेम्पल, उज्जैन, मध्य प्रदेश। ओमकालेश्वर, कालेश्वर तो ये भी भगवान शिव जी का, शिव जी का मंदिर है और ये उज्जैन मध्य प्रदेश में है। देखिए आपको मैंने बारह ज्योतिर्लिंग के जो नाम बताए थे उसमें से जो जो दो ज्योतिर्लिंग आपको बता दिए, एक तो है ओमकालेश्वर और एक है बैद्यनाथ धाम। अब आपको दस कौन कौन से हैं ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। उसके बाद हम आपसे जानना चाहते हैं कि जो भी अभी आपको मैंने बताया उस, उससे, उस वीडियो से आपको कितना फायदा हुआ। देखिए क्या होता है ना कि जब भी आप वीडियो देखें तो कान में ईयरफोन लगा के देखें, क्योंकि इससे क्या होगा ना कि आसपास के साउंड नहीं रहेंगे, आपको डिस्टरबेंस नहीं होगी। जब आप आंख से देखते हैं तो क्या होता है, आंख से देख रहा होता है और कान सुन रहा होगा, दो सेंस वहां पे काम कर रहा होगा, आपको याद करने में बहुत ही ये, ये होगा। तो ये था आज जितने भी टेम्पल्स है इसका पार्ट वन, पार्ट वन। आप हमें कमेंट कीजिए ये आपको कैसा लगा, तो हम पार्ट टू लेकर आएंगे। और पार्ट टू जो होगा वो सॉर्दर्न इंडिया साउथ और वेस्ट इंडिया वेस्ट होगा, ठीक है। हमें कमेंट, यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अपना जब भी कोई देखिए कि अपना जितने भी आपके फ्रेंड हैं, जितने भी जो एस्पिरेंट्स हैं जिन्हें आप जानते हैं, जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें और सबको सजेस्ट कीजिए कि कम से, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए, क्योंकि हम चाहते हैं कम से कम समय में आपका ज़्यादा से ज़्यादा प्रिपरेशन हो सके। तो हमें अगर कोई फीडबैक देना है, कोई सजेशन देना है, तो आपके पास यही ईमेल आईडी है hi at the rate lytmode dot in dot in पे आप हमें आ, मेल कीजिए कोई भी फीडबैक। तो हम इसका पार्ट टू बहुत ही जल्द लेकर के आएंगे। तो हमने एक सीरीज स्टार्ट, मान लीजिए एक सीरीज स्टार्ट किया स्टैटिक का, स्टैटिक का कि स्टैटिक इंपॉर्टेंट है। अगर आप स्टैटिक को एक बार ध्यान में रख लेंगे तो आप कभी नहीं भूलेंगे। एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चन स्टैटिक अवेयरनेस पे आता है, कम से कम तीन से चार क्वेश्चन आना ही आना है। जैसे कि वो टाइगर रिजर्व है या नेशनल पार्क है या फिर पावर प्लांट है या टेम्पल्स है या फिर यूनेस्को का हेरिटेज साइट है, हेरिटेज साइट है जो इंडिया में, तो हमें बताना है। और एक चीज़ हमें याद आया कि मैंने आपको बीस टेम्पल का नाम बताया, इसमें से आपको यूट्यूब कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसमें से कितने को यूनेस्को ने अपने हेरिटेज साइट में शामिल कर लिया है। हेरिटेज सॉरी वर्ल्ड डब्ल्यू और वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल कर लिया। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, आपने अपना कीमती समय हमें दिया और हमें देखा, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और हमें बताएं। देखिए, जब तक आप कमेंट नहीं करेंगे, हमें बताएंगे नहीं, तब तक हम अपने वीडियो को इम्प्रूव कैसे करेंगे। आप, आपके लिए ही, आपके सिलेक्शन के लिए हम वीडियो बना रहे हैं कि आपका सिलेक्शन हो। और आप हमें जैसे सक्सेस स्टोरी का सीरीज चल रहा है, उस सक्सेस स्टोरी में आप ज़रूर एक बार आएंगे और हमें बताएंगे कि सर हमारा सिलेक्शन हो गया है। तो हमने एक सीरीज स्टार्ट किया है, बहुत जल्द आपके पास रीजनिंग का भी हम वीडियो लेके आएंगे, इंग्लिश का भी आएंगे, क्वांट का भी लेकर के आएंगे, बैंकिंग का भी लाएंगे और करंट अफेयर तो पर डे हमारा चल ही रहा है। तो जी हाँ, हमें ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और thank you so much for watching. Thank.